नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल SM STUDY GURU पर। आज हम डिस्कस करेंगे 28 जनवरी को जो एनटीपीसी का एग्जाम हुआ है उसके सभी शिफ्ट यानी फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में जितने भी जीएस के क्वेश्चंस आए हैं और हमें मिल पाए हैं उनमें मैक्सिमम क्वेश्चंस हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा और डिटेल्ड एनालिसिस भी हम कुछ क्वेश्चनों में यहाँ पे करेंगे जो कि आपके आने वाले एग्जाम में बहुत ही सहायक साबित होंगे। सो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं अपने पहले प्रश्न से। तो फर्स्ट शिफ्ट में पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कितने क्वेश्चंस आए। तो वहाँ पे बहुत से क्वेश्चंस हमको मिल गए हैं और उनकी एकदम सटीक जानकारी हम आपको दे देते हैं। तो पहला क्वेश्चन आया डीआरडीओ का मुख्यालय, डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ पे है? तो इसका आंसर होगा नई दिल्ली। नई दिल्ली में डीआरडीओ का मुख्यालय है। और अगर पूछा जाए कि डीआरडीओ के हेड कौन है तो इस समय जी सतीश रेड्डी इसके हेड हैं। नेक्स्ट है डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष कौन है? तो रॉबर्ट एजाविडो, जो कि अगस्त 2020 में उन्हें इस्तीफा दे दिया। तो ऑप्शन के अनुसार इस क्वेश्चन को करना था, अगर ऑप्शन में इनमें से कोई नहीं दिया होता तो वहां पे सही होता। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। बिल्ली किस फैमिली से संबंधित है? तो फेलाइन, फेलाइन जो है इससे संबंधित है बिल्ली, तो यहाँ पे सही हो जाएगा। अगर कुत्ता का यहाँ पे पूछा जाए तो कैनाइन, कैनाइन फैमिली से हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 तक भारत के उपराष्ट्रपति कौन थे? तो वेंकैया नायडू, इसका सही आंसर हो जाएगा वेंकैया नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। महात्मा गांधी द्वारा किस अधिवेशन की अध्यक्षता की गई? तो इसका उत्तर होगा बेलगांव। बेलगांव कहाँ पे है? तो कर्नाटक में 1924 का अधिवेशन जो हुआ कांग्रेस का, उसमें गांधी जी ने अध्यक्षता की। और नेक्स्ट क्वेश्चन, इन सभी क्वेश्चनों को मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ। अगर आप प्लेलिस्ट खोलेंगे तो वहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे कई बार इन क्वेश्चंस को हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट है मैन बुकर भारत में किस को नहीं मिला? यानी ऑप्शन जो दिए गए थे उनमें से, अ, तीन को दिया गया था मैन बुकर प्राइज। और मैन बुकर प्राइज ये किस संस्था द्वारा दिया जाता है, इन सभी की जानकारी हमें इससे पहले वाले वीडियो में दे चुके थे, तो जिन्होंने देखा होगा उनको ये फायदा जरूर मिला होगा। तो यहाँ पे उत्तर है झुम्पा लाहिड़ी। झुम्पा लाहिड़ी को जो है मैन बुकर प्राइज नहीं दिया गया है। अगर किसका, किसको किसको दिया जा गया है तो Arundhati Roy God of Small Things के लिए दिया गया। अगर किरण देसाई की बात की जाए तो इनहेरिटेंस ऑफ लॉस के लिए दिया गया। और अरविंद अडिगा को दिया गया द व्हाइट टाइगर के लिए। नेक्स्ट अगर सलमान रुश्दी की बात की जाए तो उनको मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए दिया गया। ये सभी बुक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। सो फ्रेंड्स, आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो नीति आयोग का अध्यक्ष हमारे भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। प्रधानमंत्री कौन है? नरेंद्र मोदी, यानी कि नरेंद्र मोदी जी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कि गूगल का प्रोडक्ट नहीं है। गूगल का प्रोडक्ट सपोज that अगर हम जीमेल की बात करें, यूट्यूब की बात करें, गूगल ड्राइव की बात करें, गूगल डुओ की बात करें, तो ये सब क्या हो जाएंगे? गूगल के ही प्रोडक्ट हैं। लेकिन जो आई ट्यून दिया गया था ऑप्शन में वो एप्पल का है, और एप्पल के इस समय सीईओ कौन है? तो बिल गेट्स एप्पल के सीईओ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरावली की पहाड़ियां किस राज्य से संबंधित हैं? तो आरावली फर्स्ट शिफ्ट में आरावली पूछा गया, सेकंड शिफ्ट में नीलगिरी से क्वेश्चन पूछा गया। तो आपको पहाड़ियों को भी पढ़ के जाना है। अगर आपको कोई भी, अ, टॉपिक पे डिटेल्ड वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम आपको एग्जाम से पहले ज़रूर प्रोवाइड करवा देंगे। आरावली की पहाड़ियाँ किस राज्य से नहीं लगती हैं? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। अगर हम बात करें किससे किससे लगती हैं तो हरियाणा, राजस्थान, ये सब इसका सही आंसर हो जाएगा। और उ-, महाराष्ट्र उसमें ऑप्शन में था तो ऑप्शन में हो जाएगा महाराष्ट्र। नेक्स्ट है, गुजरात सी एस I R के महानिदेशक कौन है? तो शेखर सी मांडे। तो यहाँ पे वो, अ, मिस हो गया है, तो इसको आप इरेज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे बात करें सी एस I R, तो सी एस I R जो था इसके महानिदेशक पूछा गया, तो शेखर सी मंडे इसके महानिदेशक हैं। अगर पूछा जाए अगली शिफ्ट में कि पीएम जो होते हैं इसके अध्यक्ष होते हैं, यानी सी एस I R के अध्यक्ष कौन है, तो पीएम होते हैं। यहाँ पे जो ये दिया हुआ गुजरात, ये उसी पिछले वाले क्वेश्चन का है, आरावली का। आरावली जो रेंज होती है वो गुजरात में भी है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। मुस्लिम लीग की स्थापना कहाँ हुई? तो क्वेश्चन था कहाँ हुई, तो ये हुई ढाका में। ढाका कहाँ? बांग्लादेश की राजधानी है ढाका, तो बांग्लादेश ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई। और कब की गई? तो 1906 ईस्वी में की गई। नेक्स्ट है, प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को कौन सी नहर जोड़ती है? तो पनामा नहर। प्रशांत महासागर और अटलांटिक महासागर को पनामा नहर द्वारा जोड़ा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट हम सेकंड शिफ्ट की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन जो देखने को मिला, सेकंड शिफ्ट का काफ़ी मॉडरेट लेवल की मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पे जो क्वेश्चंस आए थे उनमें ऑप्शन जो है, अगर सभी ऑप्शंस की जानकारी है तभी आप क्वेश्चंस को कर पाते। तो यहाँ पे पूछा गया कि यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड नेशन इनमें से कौन सा अंग जो है यूनाइटेड नेशन से संबंधित नहीं है? तो यूनाइटेड नेशन से छः अंग संबंधित हैं और यूएन से रिलेटेड लगातार क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। हम कई वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, तो अगर आप सभी वीडियो को देखते हैं तो वहाँ पे सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। अगर चाहते हैं कि हम यूनाइटेड नेशन से संबंधित एक अलग वीडियो आपको प्रोवाइड करवा दें पाँच मिनट का, तो आप बता दें, हम वहाँ पे सारे क्वेश्चंस को इंक्लूड कर लेंगे। छः अंग हैं, तो छः अंग कौन-कौन से हैं? तो जनरल असेंबली है, सिक्योरिटी काउंसिल है, economic and social council trusteeship है, काउंसिल है और the international court of justice है और the secretariat है। यानी छह संस्थाएं हैं। अगर ऑप्शन में जो नहीं था तो ऑप्शन में एक एफ ए ओ करके दिया गया था, तो फूड ऑर्गेनाइजेशन था एफ ए ओ, तो ये संबंधित नहीं है, तो यूनाइटेड नेशन से संबंधित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे। तो क्वेश्चन आया कि 1931 में कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? 1931 में जो कांग्रेस का अधिवेशन हुआ उसका अध्यक्ष कौन था? सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे। कहाँ हुआ? तो कराची में हुआ, ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है ड्रीम्स ऑफ my father किसकी बुक है? तो बराक ओबामा जी की बुक है। तो इंटरनेशनली भी क्वेश्चंस कई पूछे जा रहे हैं, तो वहाँ से भी आप क्वेश्चन जरूर प्रिपेयर करके जाएं। दांडी मार्च से संबंधित है, यानी कि दांडी मार्च के तुरंत बाद कौन सा आंदोलन चला? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो लगातार गांधी जी से रिलेटेड आप पूरी क्वेश्चंस पढ़ के जाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 में फीफा रैंकिंग में नंबर वन देश कौन सा था? तो इसका सही आंसर होगा बेल्जियम। बेल्जियम जो है 2020 में जो फीफा रैंकिंग आई उसमें बेल्जियम फर्स्ट रैंक पे रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सैटेलाइट कहाँ से लॉन्च किए जाते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन से ये क्वेश्चन करने वाला था। तो अगर हम बात करें व्हीलर द्वीप, व्हीलर द्वीप जिसका नाम है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, तो वहाँ से भी लॉन्च किए जाते हैं। श्रीहरिकोटा से भी लॉन्च किए जाते हैं। तो ऑप्शन के अनुसार आप इसको कर सकते थे। आयुष्मान भारत योजना से संबंधित है, स्वास्थ्य से संबंधित योजना है आयुष्मान भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया e commerce award, e commerce award इसको नोट कर लीजिएगा आप। ई कॉमर्स अवार्ड किसको दिया गया? तो भीम यूपीआई को दिया गया। किसको? तो भीम यूपीआई ऐप था जो, उसको दिया गया, इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया कौन सा अनुच्छेद पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है? तो इक्यावन ए हो जाएगा, मौलिक कर्तव्य जो है इक्यावन ए है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये अनुच्छेद है, नेक्स्ट एग्जाम में भी देखने को मिल सकता है। सो फ्रेंड्स इसको आप रट लें।
नेक्स्ट क्वेश्चन है एच टी टी पी, ये जो था इसका फुल फॉर्म कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। एच टी टी पी यहाँ पे पूछा गया है कि पी किसको डिनोट करता है, तो protocol, hyper text transfer protocol इसका फुल फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि आईपी एड्रेस में डोमेन नेम कैसे चेंज करते हैं, तो ये ऑप्शन से होगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कुचिपुड़ी कौन से राज्य से संबंधित है, तो कुचिपुड़ी डांस जो है आंध्र प्रदेश से है। अगर यहाँ पे पूछा जाए तमिलनाडु का कौन सा है तो भारतनाट्यम है। कथकली पूछा जाए तो यह हो जाएगा केरल। तो इन तीन को ध्यान में रखना है। अगर यहीं पे असम का पूछ लिया जाए तो हो जाएगा सत्रिया। नेक्स्ट है यूना-, यूनेस्को की साइट में नहीं है, तो उत्तर ये ऑप्शन से होगा। यानी जो सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन पूछा गया है उसमें उत्तर जो है ऑप्शन से ज़्यादा क्लियर हो रहे थे। यूनेस्को की इतनी लंबी साइट है तो उसमें शायद जो कैंडिडेट्स ने क्वेश्चन दिया है तो उसमें मांडू जो था, मांडू मंदिर करके था, तो वो जो है यूनेस्को की हेरिटेज साइट में नहीं है। बाकी फतेहपुर सीकरी, आगरा का किला, सूर्य मंदिर, ये सब यूनेस्को की साइट्स में हैं। नेक्स्ट है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके द्वारा करवाई गई, तो कुमार गुप्त प्रथम इसका सही आंसर होगा। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमार गुप्त प्रथम द्वारा करवाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है साफ्टा में कौन सा देश नहीं है, साफ्टा का कौन सा देश नहीं है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन था उसके अनुसार आंसर इसका सही होगा सिंगापुर। सिंगापुर जो है इसका सही आंसर होगा। अगर हम बात करें कौन कौन से देश हैं तो अफगानिस्तान, पाकिस्तान, मालदीव इसके देश हैं सॉफ्टा के। तो यहाँ पे सॉफ्टा जो है इम्पोर्टेंट है, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन पूछे जा सकते हैं, तो ऑर्गेनाइजेशन जरूर आप देख के जाइएगा, खास करके यूनाइटेड नेशन, गांधी जी और ये जितनी भी संस्थाएँ हैं इनको और इसरो, इन सबको आप एक बार कंप्लीटली देख के जाइए अगर आपका फ्यूचर में एग्जाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा रिंग ऑफ फायर से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया, तो यहाँ पे पैसिफिक ओशियन होगा इसका सही आंसर। नीलगिरी हिल्स से संबंधित क्वेश्चन था, तो नीलगिरी हिल्स से जो क्वेश्चन था उसका अगर हम उत्तर की बात करें तो वहाँ पे चाय की खेती होती है और पर्यटक स्थल भी है, तो यहाँ पे जो ऑप्शन था ऑप्शन से इस क्वेश्चन को करना था। नेक्स्ट है रक्त का थक्का, विटामिन के इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विषाणु जनित रोग है, तो विषाणु जनित रोगों में जो भी ऑप्शन में दिया गया हो वहाँ से आप कर सकते थे। कौन सा देश परमाणु संपन्न देश नहीं है, तो जापान जो है परमाणु संपन्न देश नहीं है, इसको अमेरिका द्वारा दिया जा दिया गया है परमाणु शक्तियां, तो जापान इसका सही आंसर होगा। अल्नीनो गर्म जलधारा है, यहाँ पे पूछा गया था कि अल्नीनो क्या है, तो गर्म जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अगर हम बात करें यहाँ पे तो पूछा गया कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो यूएन द्वारा जारी करता है, यूनाइटेड नेशन जो है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट जारी करता है। तो यहाँ पे अगर हम नेक्स्ट की बात करें तो आपको क्या-क्या पढ़ना है हम बता देते हैं। एक बार आप गांधी जी के बारे में जितनी भी जानकारी ले सकते हैं तो गांधी जी को देख लें। दूसरा है इसरो को देख लें, इसरो से संबंधित जितनी भी संस्थाएं हैं, संस्थाएं देख लें। संस्थाओं में खास करके यूनाइटेड नेशन यानी यूएन से संबंधित जितने भी चीज़ें हैं उनको पढ़ लें आप। डांस, डांस भी पढ़ लें एक बार। तो इन सभी टॉपिक्स को आप एक बार ज़रूर कम्प्लीटली रिवाइज करके जाएं और जो भी पढ़ा है आप उसको रिवाइज करें, नया पढ़ने की कोशिश मत करें। मिलते हैं नेक्स्ट एनालिसिस के साथ। आप वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कोई कमेंट हो तो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। Thank you so much.